नमस्कार दोस्तों, अपना आयुर्वेद के इस एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। और इस video में हम आपके लिए जो जानकारी लेकर आए हैं वो एक हर्ब प्लांट से संबंधित है। जी हाँ, भारत में बहुत सारी औषधीय जड़ी बूटियाँ, पेड़ पौधे पाए जाते हैं जिनसे कई असाध्य रोगों का बड़ी आसानी से हम इलाज कर सकते हैं। सामने स्क्रीन पर जो पौधा आप देख पा रहे हैं इसे कहते हैं भूमि आंवला। जी हाँ दोस्तों, ये भारत के दूर दराज के गांव में बरसात के समय बड़ी आसानी से उग आता है और घास के तौर पर इसे जाना जाता है। सामान्य लोग इसे फालतू की घास समझकर फेंक देते हैं, लेकिन मैं आपको बताऊं कि बड़ी-बड़ी कंपनियां, उनमें पंतजलि, बैद्यनाथ, डाबर आदि अनेक बहुराष्ट्रीय कंपनियां शामिल हैं जो इनसे बहुत सारी दवाइयाँ बना रही हैं और बाज़ार में बहुत सारे प्रोडक्ट भूमि आंवला के नाम से प्रचलन में हैं। उससे पहले दोस्तों, अगर आ, आप हमारे channel पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें और video पसंद आने पर इसे लाइक करना ना भूलें। अब आप देखिए, भूमि आंवला की पत्तियों के नीचे छोटे-छोटे आंवला की तरह इसके सीड होते हैं, जिनकी वजह से इसे भूमि आंवला कहा जाता है। इसके औषधि गुणों की बात की जाए तो ये पौधा लीवर संबंधित सभी बीमारियों के लिए रामबाण औषधि के रूप में जाना जाता है। जैसे आपका लीवर इन्फेक्टेड हो गया हो, लीवर पे सूजन आ गई हो, भोजन पचने में परेशानी होती हो, जब लीवर में समस्या आती है तो साइड इफेक्ट रूप से पीलिया हो जाता है। जी हाँ, शरीर में रक्त की कमी या रक्त में प्रदूषण, दोनों समस्याएं होने पर व्यक्ति मोटा ताज़ा तो दिखता है, लेकिन उसके अंदर खून की कमी हो जाती है, एनीमिया भी हो जाता है कभी-कभी, और आंखें पीली पड़ जाती हैं। तो आप अगर एलोपैथिक दवाएं करवाते हुए थक गए हैं, कोई आराम नहीं मिल रहा है, तो आयुर्वेदिक दवाओं में आप भूमि आंवला की कुछ पत्तियों का प्रयोग करना शुरू कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे पीलिया के लिए। पीलिया अगर आपको हो गया है तो शुरुआती दौर में सुबह शाम आप भूमि आंवला की आठ से दस ताज़ी पत्तियां लीजिए, पानी से हल्का सा धो लीजिए, गंदगी धूल वगैरह, और इन्हें चब जाइए। ध्यान रखिए, भोजन किए हुए शाम को तीन चार घंटे हो गए हों, खाली पेट समझिए, और सुबह नित्य क्रिया से निवृत्त होने के बाद भूमि आंवला की ताज़ी पत्तियां आपको चबनी है। ये सात से आठ दिन आपको प्रयोग करना है, इससे आपको पीलिया में आराम मिल जाएगा। लीवर सूजन, आ, लीवर सूज गया है, उस स्थिति में आप भूमि आंवला के ताज़े रस का सेवन कीजिए। इनकी पत्तियों को मसल कर रस निकालिए और लगभग एक चम्मच रस आप आधा कप पानी में घोलिए और सुबह और शाम खाली पेट पीना है आपको लगभग पंद्रह दिन। लीवर में जो सूजन है वो सही हो जाएगी।
समस्या आएगी कि आपके पास पौधे अवेलेबल नहीं है तो आप किसी गांव में जाइए, वहाँ से इन्हें कलेक्ट कीजिए और छाया में सुखा लीजिए। छाया में जब आप इन्हें सुखा लेंगे तो फिर इनकी पत्तियों से चूर्ण बनाइए और किसी भी प्रकार के रोग में, जैसे पेट बढ़ जाता है, पेट बढ़ना भी लीवर की एक समस्या है, पेट बढ़ रहा है आपका, तो भूमि आंवला की पत्तियों से बने चूर्ण को सुबह शाम दोपहर तीनों समय आधा चम्मच चूर्ण लेना है आपको और पानी के साथ फाँक लेना है, यानी कि खा जाना है। तो लीवर में जो समस्याएं हैं वो आपकी दूर हो जाएंगी। लीवर एक महत्वपूर्ण अंग है मानव शरीर का और ये हमारे भोजन तंत्र, भोजन पाचन तंत्र को बहुत ज़्यादा प्रभावित करता है। हमारे रक्त का शुद्धिकरण, बहुत सारे रसायनों का शुद्धिकरण लीवर से ही होता है और अगर शुद्धिकरण खराब हो जाएगा तो निश्चित है कि शरीर परेशानी से ग्रस्त हो जाएगा। हेपेटाइटिस बी के इलाज में भी भूमि आंवला उपयोगी पाया गया है। तो ये एक बहुत ही रेयर, बहुत ही उपयोगी पौधा है। तो हमें उम्मीद है कि इस video के माध्यम से जो आपने भूमि आंवला के संबंध में जानकारी पाई वो आपके लिए काफ़ी उपयोगी रही होगी। और भूमि आंवला आप नियमित तौर पे पत्तियां चबा सकते हैं, लेकिन बीमार होने पर। अगर आप लीवर की सूजन से परेशान हैं, pelia से परेशान हैं, तो निश्चित ही आप इसका प्रयोग कीजिएगा। लेकिन कोई भी आयुर्वेदिक दवा का प्रयोग करते समय आपको तेल, मसाले, तेज मिर्च, घी, इन सभी चीज़ों का परहेज करना होगा, क्योंकि औषधीय दवाइयाँ तभी अपना पूर्णतः असर दे पाती हैं जब आप अतिरिक्त फालतू चीज़ें ना खाएं। तो हमें उम्मीद है कि इस video को देखने के बाद आपको रोचक जानकारी लगी होगी और आप इस video को लाइक ज़रूर करेंगे, शेयर ज़रूर करेंगे और channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दोस्तों, आप हैं अपना आयुर्वेद पर, मैं हूं रविंद्र। धन्यवाद। आप सभी का दिन शुभ हो।